शिवरात्रि को प्रत्येक प्रहर में श्रेष्ठ शिव भक्तों को जिस प्रकार विशेष पूजा करनी चाहिए उसे मैं बताता हूँ, सुनो। पार्थिव शिवलिंग की स्थापना करके अनेक सुंदर उपचारों द्वारा उत्तम भक्ति भाव से पूजा करें। पहले गंध, पुष्प आदि पांच द्रव्यों द्वारा सदा महादेव जी की पूजा करनी चाहिए। उस उस द्रव्य से संबंध रखने वाले मंत्र का उच्चारण करके पृथक पृथक वह द्रव्य समर्पित करें। इस प्रकार द्रव्य समर्पण के पश्चात भगवान शिव को जलधारा अर्पित करें। विद्वान पुरुष चढ़े हुए द्रव्यों को जलधारा से ही उतारें। जलधारा के साथ साथ एक एक सौ आठ मंत्र का जप करके वहाँ भगवान शिव का पूजन करें। भगवान शिव का पूजन गुरु से प्राप्त हुए मंत्र द्वारा या फिर ओम नमः शिवाय मंत्र द्वारा करनी चाहिए। चंदन, अखंड चावल, काले तिलों से परमात्मा शिव की पूजन करनी चाहिए। कमल और कनेर के फूल चढ़ाने चाहिए। पुष्प समर्पण के पश्चात धूप, दीप, नैवेद्य निवेदन करें। पहले प्रहर में श्रेष्ठ भक्त प्रसाद के लिए पकवान बनवा लें और श्री फल युक्त विशेष अर्घ्य देकर तांबुल समर्पित करें और श्रीफल जिसे नारियल कहते हैं समर्पित करें और पान के पत्ते समर्पित करें। तदनंतर नमस्कार और ध्यान करके ओम नमः शिवाय मंत्र का या गुरु द्वारा प्राप्त मंत्र का जप करें और अपनी शक्ति के अनुसार ब्राह्मणों को जो भी दान दक्षिणा देना हो उसका भी संकल्प कर लें और गीत वाद्य के साथ भजन कीर्तन करते हुए तथा भगवान शिव के मंत्र ओम नमः शिवाय का जप करते हुए प्रथम प्रहर को बिताएं। दूसरा प्रहर आरंभ होने पर पुनः पूजन के लिए संकल्प करें अथवा एक ही समय में चारों प्रहर के पूजन के लिए संकल्प कर लें और पहले प्रहर की भांति ही दूसरे प्रहर में भी तिल, जौ, कमल के पुष्पों, कनेर इत्यादि से धूप दीप से भगवान शिव की अर्चना करें। विशेषतः बिल्व पत्रों से परमेश्वर शिव का पूजन करें। दूसरे दूसरे प्रहर में बिजौरा नींबू के साथ अर्घ्य देकर खीर का नैवेद्य समर्पित करें। दूसरे प्रहर में पहले प्रहर की तुलना में अधिक मंत्र जाप करें। तीसरे प्रहर के आने पर पहले के समान ही पूजन करें, किंतु जौ के स्थान में गेहूं का उपयोग करें और आग के फूल को चढ़ाएं। इसके बाद नाना प्रकार के धूप एवं दीप देकर मालपुए का भोग लगाएं। उसके साथ भांति भांति के पकवान भी आप अर्पित कर सकते हैं। इस प्रकार पूजन करके कपूर से आरती उतारें। तीसरे प्रहर में अनार के फल का प्रसाद चढ़ाएं और दूसरे प्रहर की अपेक्षा तीसरे प्रहर में मंत्र जप दुगना कर दें और तीसरे प्रहर को पूरा होने तक भजन कीर्तन मंत्र जाप करते रहें। चौथा प्रहर आने पर तीसरे प्रहर की पूजा का विसर्जन कर दें, पुनः आवाहन आदि करके विधिवत पूजा करें और बिल्व पत्र, फल और फूल, नैवेद्य इत्यादि जो कुछ भी मिल सके उन सबसे भगवान शिव को संतुष्ट करें। प्रहर में भगवान शिव को केले के फल के साथ अथवा अन्य किसी भी फल के साथ अर्घ्य दें। तीसरे प्रहर की अपेक्षा चौथे प्रहर में मंत्र जप दुगना कर देना चाहिए और गीत, वाद्य, नृत्य, भजन कीर्तन करते हुए, मंत्र जाप करते हुए आराधना पूर्वक समय बिताएं। भक्तजनों को तब तक महान उत्सव करते रहना चाहिए जब तक सूर्योदय न हो जाए। सूर्योदय होने पर पुनः स्नान करके भांति भांति के पूजनोपचारों और उपहारों द्वारा शिव की अर्चना करें। तत्पश्चात अपना अभिषेक कराएं। और ब्राह्मणों को जो भी दान दक्षिणा देने का आप संकल्प लिए हैं वो दान दक्षिणा करें। फिर भगवान भोलेनाथ को नमस्कार करके पुष्पांजलि दें और प्रार्थना करें, हे सुखदायक कृपा निधान शिव, मैं आपका हूँ, मेरे प्राण आप में ही लगे हैं और मेरा चित्त सदा आपका ही चिंतन करता है। यह जानकर आप जैसा उचित समझे वैसा करें। भूतनाथ, मैंने जानकर या अनजान में जो जप और पूजन आदि किया है उसे समझकर दया सागर होने के नाते ही आप मुझ पर प्रसन्न हो। उस उपवास व्रत से जो फल हुआ हो उसी से सुखदायक भगवान शंकर मुझ पर प्रसन्न हो। महादेव, मेरे कुल में सदा आपका भजन होता रहे। जहाँ के आप इष्ट देवता न हो उस कुल में मेरा कभी जन्म न हो। इस प्रकार प्रार्थना करने के पश्चात भगवान शिव को पुष्पांजलि समर्पित करके ब्राह्मणों से तिलक और आशीर्वाद ग्रहण करे। तदनंतर शंभु का विसर्जन करे। जिसने इस प्रकार व्रत किया हो उससे भगवान शिव कभी दूर नहीं रहते। इस व्रत के फल का वर्णन नहीं किया जा सकता।
भगवान शिव कहते हैं कि जिसने इस प्रकार व्रत किया हो उससे मैं दूर नहीं रहता। इस व्रत के फल का वर्णन नहीं किया जा सकता। मेरे पास ऐसा कोई वस्तु नहीं है जिसे शिवरात्रि व्रत करने वाले के लिए मैं दे न डालूं। जिसके द्वारा अनायास ही इस व्रत का पालन हो गया उसके लिए भी अवश्य ही मुक्ति का बीज बो दिया गया है। मनुष्यों को इस व्रत के पश्चात इसका उद्यापन करके मनुष्य सांगोपांग फल लाभ करता है। इस व्रत का पालन करने में मैं शिव निश्चय ही उपवासक के समस्त दुखों का नाश कर देता हूँ और उसे भोग, मोक्ष आदि संपूर्ण मनोवांछित फल प्रदान करता हूँ। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको यह वीडियो उपयोगी लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों और बंधु बांधवों में इसे शेयर ज़रूर करें ताकि सभी का कल्याण हो सके। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। फिर मिलती हूँ एक ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो में। राधे राधे।